कहानी की शुरुआत में हमें कुछ टीनेजर्स एक जगह गेमिंग टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करते हुए दिखाए जाते हैं, जहां जीतने वाले को एंट्रेंस मिलने वाले थे। उस गेम में सिर्फ दूसरे खिलाड़ियों को मारना और ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स इकट्ठा करना चाह। गेम शुरू होते ही प्लेयर्स दूसरे सभी प्ले स्कूल धड़ाधड़ मारना शुरू कर देते हैं और इस तरह के ढेर सारे पॉइंट्स जमा कर लेते हैं। उनमें से एक नई प्लेयर थी और दूसरा एक मजा हुआ प्लेयर था, जिसने गेमिंग की दुनिया में बहुत सारे नाम जीते थे। भीड़ ने जोश दिलाने के लिए चिल्लाती है और पुराना प्लेयर अपने एक्सपीरियंस के बल पर लीड करने लगता है, जबकि नई लड़की को आगे बढ़ने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। इसलिए वह इम्पल्स नाम के एक energy drink की बोतल को एक ही घूंट में पी जाती है, जिससे कि न सिर्फ उसे एनर्जी मिलती है, वह की टाइम भी गुना स्लो हो जाता है। उस पावर की हेल्प से वह उस एक्सपोर्ट प्लेयर समेत सारी प्लेयर्स को आसानी से मार देती है। इस तरह वह टूर्नामेंट जीत जाती है और अपने बॉयफ्रेंड के साथ इस खुशी को सेलिब्रेट करने लगती है। उसे पता नहीं था कि बहुत जल्द उसकी ज़िंदगी दुखों में बदलने वाली थी। अचानक energy drink की बोतल ज़मीन पर गिरकर बिखर जाती है और इसी तरह खुद की ज़िंदगी भी बिखरने लगती है। सिंह सिक्स होता है और वह अपने आप को तीन बच्चों की मां के रूप में देखती है। उसका घर बहुत बुरी हालत में था, जहां कोई मॉडर्न इक्विपमेंट फॉर इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी और इसके चलते उसकी तकलीफ और बढ़ गई थी। घर के बाहर की दुनिया भी उजाड़ और बंजर जमीन के अलावा और कुछ नहीं थी, जहां हवा भी जहरीली हो चुकी थी, जिसमें सांस लेना भी मुश्किल था। इसके साथ ही सीन फिर से शख्स होता है और हमें पांच की कहानी में बेलहर नानवेज नाम की एक लड़की को दिखाया जाता है, जो कि एक अच्छी FPS गेम थी और ज़िंदगी में उसका एक ही सपना था कि वह एक प्रोफेशनल गेम और बंद कर खूब सारा पैसा और नाम कमाए। पादकाल उसके साथ रहती थी। 2017 में दिन का लोस अपनी बेटी वेल को प्ले स्टोन की जॉब इंटरव्यू के लिए तैयार करता है और वह भी दिल्ली से कॉमर्स पहनकर इंटरव्यू के लिए निकल जाती है। बाहर उसका बॉयफ्रेंड इवान अपनी कार में उसे पिक करने के लिए उसका वेट कर रहा था। वहां से निकलते ही बैलगाड़ी की पिछली सीट में बैठकर अपनी फॉर्मल कपड़े बदलकर कैजुअल पहन लेती है और इंटरव्यू की जगह पीर दा फायर नाम की एक गेमिंग टूर्नामेंट खेलने पहुंच जाती है। दूसरे ऐप्स बैटल रॉयल गेम की तरह ही फील द फायर भी एक मल्टीप्लेयर गेम था, जिसमें लास्ट तक टिके रहना ही इसका मेन फॉर पास होता है। वह सोचती है कि अगर वह जीत गई तो लाखों रुपए कमा लेगी और उन पैसों से अपने लिए एक गेमिंग कंप्यूटर खरीदेगी। परिवहन उसे बताता है कि रोज नाम का एक मजा हुआ प्रोफेशनल के मरुस्थल में सरप्राइज अपीयरेंस देने वाला है, जिसे सुनकर वह थोड़ा नर्वस हो जाती है। जल्दी ही वह लोग गेमिंग एरिया में पहुंच जाते हैं, जहां रॉय अपने फैंस के साथ फोटो खिंचवा रहा था। पहला मैच शुरू होने से पहले दीवान बैट को समझाता है कि उसे इमोशंस की जगह पूरी ताकत के साथ खेलना चाहिए ताकि वह किसी तरह फाइनेंस तक पहुंच जाए, लेकिन वह कुछ घमंडी रॉय को हराना चाहती थी। थोड़ी देर में ही सारे प्लेयर्स अपने अपने कंप्यूटर के सामने बैठ जाते हैं और गेम शुरू हो जाता है।
दिन की शुरुआत में लीड कर लेती है, लेकिन थोड़ी देर में रोए उसे आसानी से पीछे छोड़ देता है। इतना कॉन्फिडेंस था कि गेम के बीच बीच में वहां मौजूद क्राउड के साथ इंटरनेट भी करता रहता था। इसका फ़ायदा उठाकर बेल कुछ पॉइंट जमा कर लेती है और वह जीत नहीं वाली थी, लेकिन गेंद को फिनिश करने के बजाय पूर्वा को मारकर गेम से आउट करने की कोशिश करती है, पर उसका दांव उल्टा पड़ जाता है और रोए उसे मारकर गेम से बाहर कर देता है। इसके बावजूद वेल फाइनेंस के लिए क्वालिफाई कर जाती है, जो कि अगले ही दिन होने वाला था जब वह अपने बॉयफ्रेंड के साथ गेमिंग एरिया से निकलने लगती है। तो रॉय वहां पहुंचकर उसकी नकल उतारकर उसको चढ़ाएं। फिर वह अपने फ्रेंड के साथ सेल्फी लेने चला जाता है। इस बीच जब विमान अपनी गाड़ी लेने के लिए चाहता है तब कोजिमा नाम का एक आदमी वेल के पास आकर उसे कहता है कि उसे चीन जीतने के लिए स्वीकृत मालूम है। यह सुनकर वह हैरत में पड़ जाती है, लेकिन उसके कुछ पूछने से पहले ही वह आदमी उसके हाथ में अपना बिजनेस कार्ड देकर वहां से चला जाता है। घर पहुंचने पर मेल बिना कोई आवाज़ किए चुपके से अपने रूम में जाने की कोशिश करती है, लेकिन उसके बाद उसे देख लेते हैं। बेल के पास कोई चारा नहीं था, इसलिए वह सारी बातें उन्हें सच बता देती है, जिसे सुनकर उसकी डेट को बहुत गुस्सा आता है और वह अगले दिन से उसे रेस्टोरेंट जाकर उन लोगों से जॉब का इंटरव्यू लेने की रिक्वेस्ट करने के लिए कहते हैं, लेकिन वह अपने डैड को समझाती है कि अगले दिन उसके टूर्नामेंट का फाइनल है जो उसके फ्यूचर के लिए इम्पोर्टेंट है। पर सभी पेरेंट्स की तरह कार्लोस भी उसे समझाता है क्या ऑनलाइन गेमिंग का कोई फ्यूचर नहीं है, लेकिन वह अपनी जिद पर अड़ी रहती है और उसकी बात को इग्नोर करके अपने रूम में चली जाती है। थोड़ी देर बाद वो अपने आज के खेले गए गेम को आकाश प्रदीप दी है, जिसमें रोहित को फर्स्ट पोजीशन पाते हुए देखकर मुझे बहुत गुस्सा आता है। तभी उसकी नज़र कोजिमा के बिजनेस कार्ड पर पड़ती है और उसे ध्यान आता है कि उसने उसे गेम जीतने की सीक्रेट के बारे में बताया था। बदला लेने की तड़प और जीतने की चाहत में वह तुरंत उसके दिए हुए एड्रेस पर जाने का फैसला करती है। जल्दी ही द गोल्डन सॉसर नाम के गेमिंग कैफ़े में वह पहुंच जाती है, जहां पर कुछ लोग अपने कंप्यूटर्स पर वीडियो गेम्स खेलकर एंजॉय कर रहे होते हैं। तभी कोजिमा उसके पास आता है और उसे बैठकर गेम खेलने के लिए कहता है। बेल को इस बात से हैरानी होती है कि आखिर कोजिमा ने उसे अपना बिजनेस कार्ड क्यों दिया था, पर वह गेम खेलने के लिए बैठ जाती है। उनसे बैठकर गेम खेलने के लिए कहता है। बेल को इस बात से हैरानी होती है कि आखिर कोजिमा ने उसे अपना बिजनेस कार्ड क्यों दिया था, पर वह गेम खेलने के लिए बैठ जाती है। वह उस दिन में हाईएस्ट लेवल चीज़ करती है जिसे कंप्लीट करना उसके लिए बहुत मुश्किल था। यह देखकर कोजिमा उसे इम्पल्स नाम का एक energy drink देते हुए कहता है, यह कोई मामूली energy drink नहीं है और वह चाहे तो उसे ट्राई करके देख सकती है। यह सुनकर उस दिन का एक घूंट पी लेती है और अचानक उसके आसपास की सारी चीज़ है उसे स्लो मोशन में चलती हुई दिखने लगती है, जिसकी वजह से उसके लिए वह इम्पॉसिबल लगने वाला गेम बहुत ही आसान हो जाता है।
फिर झपकते ही क्वालिटी में खुद को टेबल की दूसरी तरफ बैठे कुंजी माँ के सामने पाती है। जब वह से पूछती है कि उसे क्या हुआ था तो वह उसे बताता है कि जो भी इम्पल्स नहीं पीता है समय उसके लिए स्लो हो जाता है और उसे energy drink पीते हुए एक घंटा बीत चुका था। उसी की ही बताता है कि आप जितनी मात्रा में संयोजित जून को पिएंगे, टाइम भी उसी रेशों के हिसाब से स्लो होता जाएगा। यह कहकर कोजिमा उससे बोतल ड्रिंक के बदले डॉलर की डिमांड करता है, जिसे सुनकर चुप हो जाती है। उसे लगता है कि टूर्नामेंट जीतने के लिए अनाज उनका इस्तेमाल करना चीटिंग है और तभी कुछ ही माह के फ़ोन पर रॉय की कॉल आती है, जिससे उसे यह पता चल जाता है कि रॉय भी गेम्स जीतने के लिए पूछना जिनका इस्तेमाल करता था। इसी वजह से वह दूसरे कीमत के मुकाबले अनबीटेबल बना हुआ था। यह सब जाने के बाद वेल इम्पल्स नहीं की बोतल खरीदने के लिए तैयार हो जाती है। अगले दिन गेम शुरू होने से पहले वाली सिंपल स्नान की बोतल को अपने कीबोर्ड के पास रख देती है। गेम शुरू होने से पहले उस energy drink का एक छोटा सा घूम लेती है। फिर अल्ट्रा स्लो मोशन की बदौलत वह गेम में लीड करने लगती है। यह देखकर भी इम्पल्स नाइन का कुछ रूप लेता है और तेजी से फ्रेम्स पार करते हुए टॉप पर पहुंच जाता है। इससे डेस्परेट होकर बिना कुछ सोचे समझे वेल्डिंग की पूरी बोतल पी जाती है, जिसके नतीजे में एकदम स्लो पेस में पहुंच जाती है और उसका पूरा फायदा उठाते हुए रोहित आर को मारकर पूरा टूर्नामेंट जीत जाती है। उसका बॉयफ्रेंड विवान और सारा क्राउड उसके लिए चार्ज करने लगता है। वह दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं। इतना भी energy drink की बोतल जमीन पर गिरकर टूट जाती है। यहाँ से सीन शिफ्ट होकर वापस उस जगह पहुंच जाता है जहां हम बैल को एक प्रकार से घर में शेर पर एक बच्चे को गोद में लिए बैठा हुआ देखते हैं। थोड़ी ही देर में मैली कुचली कपड़े पहने इवान वहां आता है और बच्चे को सुलाने के बाद उसे तैयार होने को कहता है। वेल बहुत कंफ्यूज थी और अपनी पूरी एडल्ट बॉडी और अपनी उंगली में वेडिंग रिंग को देखकर हैरानी से हारने लगती है। वह थोड़ी राहत पाने का सोचकर नीचे जाती है, पर वहां और भी दो बच्चे उसे मम्मी कहकर बुलाते हैं, जिसे सुनकर डर जाती है और घबराकर करके बाहर निकल जाती है। वहां ब्लू कोट पैंट में रहते और खुले में बने पब्लिक बाथरूम का इस्तेमाल करते हुए देखती है। आखिरकार उसे पता चलता है कि वह पलक झपकते ही लगभग साल स्कीप करके सीधे ट्वीट नहीं मैं पहुंच गई थी और वह लोग जिस जगह रह रहे थे वह पूरा इलाका चारों तरफ ऊंची दीवारों से घिरा हुआ था, जो कि वेस्टलैंड से इस एरिया को अलग करता था। वेस्टलैंड में डेथ रिजल्ट जैसे खतरनाक जानवर रहते तो इंसानों पर हमला करने के लिए बदनाम थे। इस वजह से वहां रहने वाले लोग अलग अलग सेक्स में जीत पर पहरा देते थे। इसके अलावा उसे यह भी मालूम चलता है कि जिन लोगों ने पास में बहुत ज़्यादा इम्पल्स ने दिया था वह लोग रियल टाइम में अब जाग रहे थे, जिन्हें पल्स कहा जाता था। ज़्यादा इस्तेमाल के नतीजे में लोग बिना किसी मेमोरी के बाकी फ्यूचर में अचानक से पहुंच रहे थे, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में अफरा तफरी मची हुई थी।
जब कोई अचानक टाइम के बारे में कंफ्यूज सादिक था तभी उसके पल्स होने या ना होने के बारे में पता चलता था। इसके अलावा उनकी पहचान का और कोई रास्ता नहीं था। इस भयानक बर्बादी के लिए लोग पल्सेस को जिम्मेदार मानते थे और उन्हें उस चारदीवारी के अंदर रहने की इजाज़त भी बहुत मुश्किल से देते थे। वह उस जगह एक पुलिस का काम करती थी और डे नाम का एक आदमी उसका टीपीटी असिस्टेंट पल्सेस के साथ जिस तरह का विषय होता था, उससे बचने के लिए वह खुद भी इम्पल्स नॉट अचीव करने के बाद सबसे छुपा लेती है। वह घर आकर सब कुछ ठीक करने की कोशिश करती है कि तभी उसे अपने डैड कार्लो उसकी याद आती है। वह उनके साथ हुई अपनी आखिरी मुलाकात को याद करने की कोशिश करती है और जैसे ही वह अपना सिर दूसरी तरफ कमाती है तो उसकी नज़र टेबल पर उसकी राख से भरे एक बर्तन पर पड़ती है। उसे देखते ही टूट फूट कर रोने लगती है। इतने में जेबीटी पर ले जाना कर उसे टॉयलेट साफ करने की ड्यूटी पर चलने को कहता है। पहले तो वह जाने से मना कर देती है, पर जब याद दिलाता है कि वह सफाई इंस्पेक्टर है और ये उसका काम है तो उसे जाना ही पड़ता है। उसे कई घंटों तक गंदे टॉयलेट की सफाई करनी पड़ती है। इस तरह काफ़ी दिन बीत जाते हैं और धीरे धीरे वेल को उसके माहौल में रहने की आदत हो जाती है। एक दिन वह अपने सारे ड्यूटी खत्म करके अपने बच्चों को स्कूल से लेने के लिए जाती है, जहां उसकी बेटी सोफिया उसे एक ड्राइंग दिखाकर कहती है कि वह उसकी हीरो है। बहुत थकी हुई होने के कारण बच्ची के अपोज को अभिषेक नहीं करती है। घर पहुंचने पर वह देखती है कि इवान एक बाइसिकल पर बैठा जोर जोर से पैदल मार रहा है। दरअसल वहां इलेक्ट्रिसिटी नहीं होने के कारण पूरी टीम खेलने के लिए पावर यूज़ कर रहा था। वह अपने फेवरेट गेम फील्ड जाती है। वह बच्चों को सुनाने से पहले एक राउंड खेलने के लिए तैयार हो जाती है, जबकि लोगों से मिलने के लिए बाहर चला जाता है तो वह बच्चों के साथ गेम खेलने बैठ जाती है। कुछ घंटे बीत जाते हैं कि अचानक की वाहक रखा रहता है। वह काफ़ी डरा हुआ था और बेल से कहता है कि वह आज अपनी गार्ड की ड्यूटी करना भूल गई थी, जिसकी वजह से गेट पर पहरा देने वाले डैड को अंदर आने का मौका नहीं मिल पाया और बुढ़े प्ले जाट का शिकार बन गया। दोनों तुरंत वहां पहुंचते हैं जहां उनकी वाइफ मेल पर बहुत गुस्सा होती है। अपनी गलती पर शर्मिंदा होते हुए वापस घर जाने को होती है, पर तभी इमाम हुसैन याद दिलाता है कि उसकी ड्यूटी अभी पूरी नहीं हुई। सुनकर उदास मन से अपनी शेख पूरी करती है और घर आकर दुखी मन से फूट फूट कर रोने लगती है एवं उसे प्यार से समझाता है और तसल्ली देता है। वह को महसूस होता है कि वह इस नई दुनिया के लिए फिट नहीं है और इसीलिए सब कुछ छोड़कर दो वेस्टलैंड घूमने का इरादा करती है, लेकिन जाने से पहले विमान को एक लेटर लिखकर उसे बता देती है कि वही पल्सर है। अगले दिन बुक कभी वापस न लौटने का इरादा करके निकल जाती है। जब विमान को लेटर पढ़ता है तो उसे बिल्कुल विश्वास नहीं होता। अगले सीन में हम देखते हैं कि वे बंजर जमीन पर भटकते हुए एक बेकार पड़ी बिल्डिंग के पास होती है। पूजा बिल्डिंग असल में कूदी माँ का gaming cafe the golden saucer था। वह उसके पर के अंदर जाती है और इधर उधर देखती है।
कोजिमा कोई काउंटर से निकलते देख उसे हैरानी होती है। वह देखती है कि को सीमा पर उम्र का बिल्कुल भी असर नहीं हुआ था, लेकिन वह फिर आज उसे नहीं बताता है। उनकी बातों के दौरान को धीमा को पता चलता है कि बेल एक हफ्ते पहले ही सिर वाली टीमें जागथी को स्वीकार करता है कि इम्पल्स लाइन की वजह से बहुत सारी जिंदगी या पर बात हुई थी, लेकिन उसके पास वेल को उन सारी तकलीफों से छुटकारा दिलाने का प्लान था। कुछ ही माह इम्पल्स नाइन का एक बड़ा बोतल लाकर उसे पीने को देता है। वह भी कहता है कि अगर उसने इसे पी लिया तो वह इस दुनिया में वापस कभी नहीं आएगी, क्योंकि वह सैकड़ों साल आगे की फ्यूचर में पहुंच जाएगी और तब तक वो इस दुनिया में मर चुकी होगी। तुझी मावशी ड्रिंक पीते हुए गेम खेलने का सजेशन भी देता है। बेल कोई आइडिया पसंद आता है और वह अपना फेवरेट चिमफील्ड फायर खेलने बैठ जाती है। पर जब वह इम्पल्स नाइन की बोतल को उठाने के लिए आगे की तरफ झुकती है, उसकी नज़र उस टाइम पर पड़ती है। उसकी बेटी ने उसके लिए बनाया था। इमोशनल होकर यादों में खो जाती है। उसे ईमान और अपने बच्चों के साथ विदाई सारे खुशगवार पल याद आने लगते हैं। फिर भी ड्रिंक पीने का इरादा छोड़कर वापस अपने परिवार के साथ जिंदगी गुजारने का फैसला करके अपने घर की तरफ चल देती है। लेकिन गेट पर उसे इवान गार्ड की ड्यूटी करते दिखाई देता है, जो उससे बहुत नाराज था। उसे अंदर आने से रोक देता है और बेल से कहता है कि उसने सब कुछ धोखा दिया है। वह अपनी हर गलती के लिए कुछ से माफ़ी मांगती है। अभी उनकी बात चल ही रही थी कि उन्हें दूर से गोलियों की आवाज़ सुनाई देती है, क्योंकि उनकी कम्युनिटी की तरफ बढ़ रहे होते हैं। तब इस बात का खुलासा होता है कि असली जात दरअसल नॉर्मल लोगों का ही ग्रुप था। इंसानों का मांस खाया करता था। उन्हें पास आता देखकर इवान जल्दी से वेल को अंदर कर लेता है और इसी बीच अलार्म बजने लगता है, जिससे सभी लोग डर जाते हैं। एक औरत उसे बताती है कि सब लोग खाई की तरफ जा रहे हैं। टैक्स को रोकने के लिए कोई भी पूरी तरह तैयार नहीं था। यह सुनकर उसके दिमाग में एक आइडिया आता है, क्योंकि कम्युनिटी के सारे लोग उसके धोखे से नाराज थे, इसलिए उनके भरोसे को जीतने के लिए एक प्लान बनाती है और अपने हस्बैंड से कहती है कि वह यहाँ रहकर देख जाट को जितनी देर तक हो सके ग्रुप में की कोशिश करेगी। इवान उसे छोड़कर जाना नहीं चाहता था, पर वह उसे बच्चों की खातिर जाने को कहती है। इस पर वह मान जाता है। बीरबल इन पटना का बड़ा बॉटल जिसे वो अपने साथ लाई थी, उसे निकालकर लड़ाई के लिए तैयार हो जाती है। डेट मिजाज बीट पर पहुंचकर हमला बोलने के लिए तैयार देखते हैं कि तभी वेल को पता चलता है कि आज का लीडर और कोई नहीं बल्कि रॉय खुद था। दोनों एक दूसरे के आमने सामने थे। उसे बताता है कि पटिया लिटी में कुछ साल पहले पहुंचा था। अब उस जालिम लीडर बन चुका था जो किसी को भी मार सकता है, पर उसकी धमकियों का बयान पर कोई असर नहीं पड़ता क्योंकि उसने उसके आने से पहले ही energy drink पी लिया था।
सबूत के लिए को खाली बोतल को उसके सामने फेंक देती है। अचानक वेल स्लो मोशन में चली जाती है और गैस के कैंसर पर गोली चला देती है। इससे सारे अटैकर्स हवा में उछल जाते हैं। फिर लगातार शूट आउट करते हुए पुस्तक को खदेड़ देती है। अनफॉर्चुनेटली उसकी पीठ और कंधे पर गोली लग जाती है, जिससे वह जमीन पर गिर जाती है। कभी रोया कर उस पर गोली चलाता है, लेकिन उसका निशाना चूक जाता है। इस मौके का फायदा उठाकर उस पर गोली चलाकर उसे मार डालती है। इसके बाद वह अपनी आखिरी सांस लेते हुए आसमान की तरफ एक फ्लेयर गन छोड़ती है, जिससे इवान को यह सिग्नल मिल जाता है कि उसकी कमी न थी, अब सेफ है। एक तरफ इवान आसमान की तरफ जाते हुए बुराई क्रिकेट प्लेयर को देखता है और दूसरी तरफ वह धीरे धीरे अपनी आखिरी सांस ले रही होती है। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।